यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक के हर खबर के अपडेट पाओ आगे बढ़ेंगे से बड़ी खबर आ रही है जजजर से जहां राजकुमार सैनी ने बड़ा बयान दिया है और हुड़ा पर निशाना साधा है जजजर से उन्होंने कहा जिस तरह से हर बार वो सुर्ख्यों में रहते हैं बयानों को लेकर उन्होंने कहा राजकुरी सुक्देव को फांसी दिलाने में पूर्वज शामिल थे तो हुड़ा पर निशाना साथा ऐसी धै तो और परमबाला की सेंडरल जेल में लिखा है पूरा रिकॉर्ड ये भी राजकुमार सैनी ने कहा और साथ ही आपको बता दें कि अपने इस तरह के बयानों से कई बार अपने ही पार्टी के खिलाफ बयान दे देते हैं लेकिन इस बार जजजरजन का बयान सामने आया है बयान वुपेंदर सिंग हुड़ा को लेकर के है और उन्हें कहा कि सुखदेव और राजकुरू को फांसी दिलवाने में कहीं ना कहीं पूर्व सी एम के पूरवजों का हाथ रहा है तो बड़ा बयान इस पर ज़्यादा अपडेट के लिए हमारे साथ फोन लाइन बड़ जुट चुके हैं जजजर से हमारे समवाजाता सुमित कुमार सुमित क्या कुछ अपडेट है आपके पास राजकुमार सैनी का बड़ा बयान सामने आया है देखें हमांदीब आप राजकुमार सैनी का जजजर के नंगलाकुताने गाओं में एक कारेकरम था जहां उबतोर मुक्तिती पोचे थे जा उन्हें अपने सम्मूर्दन में पूर शीम हुटा पर जबर दस परार किया है उन्हें चीज़ी तोर पर आरोप लगाया की पूर्छ सीम हुटा के जो पूरज थे उन्हें जो सु vinegar और राजलु उन्हें फासी दिल की ते तो उस दोरान उनके जो फूरी तो वह साम थे जिए परकन उनका स्वयोगदा इसके रहला हुदा पर एक और उन्होंने चीज़े तोर पर प्रहार किया कि हुदा साब लगाता जो जीदिया इजाद के बाद सरकार पर बदले की भावना का आरोप लगाते हैं जिए वह भी सरा राजकुमार जज्जर से जिन्होंने बताया कि किस तरह से राजकुमार सैनी नी जज्जर में आज बुपेंदर सिंग हुद्डा पर निशाना साधा और साथी चोटाला परिवार को भी आज आड़े हाथों लेते नजर आए राजकुमार सैनी झाल